नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आज के वीडियो में, जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास टेंथ की मैथ्स की WORKSHEET नंबर 34 को, जो कि 21 सितंबर 2020 को आई थी। ये इंग्लिश मीडियम का वीडियो है, तो ध्यान से देखिए। Problems based on trigonometric ratios of 30, 45, 60। तो आज हम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज पढ़ने जा रहे हैं, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो समझने जा रहे हैं। हमने स्टार्ट इसको पिछले चैप्टर, पिछले वीडियो में ही कर दिया था, पिछली क्लास में ही कर दिया था, जिसमें हमने समझा था कि किस तरीके से हम ट्रिग्नोमेट्री को सॉल्व करते हैं। और हमने ये भी देखा था कि ट्रिग्नोमेट्री में अलग-अलग एंगल्स की अलग-अलग वैल्यूज़ होती हैं, वो वैल्यूज़ भी हमने समझी थी। तो सबसे पहले रिकॉल कर लेते हैं, उन्होंने रिकॉल करने के लिए कहा है तो रिकॉल कर लेते हैं। साइन की वैल्यू 30 पे होती है one by two, forty five पे वन बाई रूट टू और 60 पे root three by two. Cos की वैल्यू उल्टी होती है, कॉस की वैल्यू 30 पे होती है रूट थ्री बाई टू, जो कि यहाँ 60 पे थी, 45 पे दोनों सेम होती है, और जो यहाँ 30 पे थी वन बाई टू, वो यहाँ 60 पे होती है one by two. Similarly tan की वैल्यू होती है वन बाई रूट थ्री, वो इन दोनों को डिवाइड करके आती है। अभी तो दोनों सेम है तो डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा 1, और इन दोनों को डिवाइड करेंगे तो आएगा रूट थ्री। तो टेबल हमने सॉल्व कर लिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब उन्होंने क्वेश्चन दिया है, evaluate sine 60 cos 30 sine 30 cos 60। तो हमने कहा sine 60 cos 30 plus sine 30 cos 60। Sine 60 की value root three by two, cos thirty की value root three by two plus sine thirty की one by two, cos sixty की वन बाई टू, तो रूट थ्री रूट थ्री कितना हो जाएगा three by four plus one by two one by two one by four, add किया फोर बाई फोर, आंसर आ गया 1। बिल्कुल सेम ऐसे ही एग्जाम्पल नंबर 2 भी है, जिसमें उन्होंने बोला कि in triangle A B C angle B is equals to 90 degree, angle B जो है वो 90 डिग्री का है, A B is equals to 5 centimetre and angle A C B is 30। तो ए बी जो है वो 5 सेंटीमीटर का दे रखा है, ये एंगल हमको दे रखा है 30 डिग्री का। Determine the length of sides B C and A C. तो बी सी और ए सी जो साइड्स हैं इनकी लेंथ निकाली है। तो हमने कहा ए बी बाय बी सी यानी परपेंडिकुलर अपॉन बेस होगा tan three, five by B C is equals to tan thirty, tan thirty की वैल्यू होती है वन बाई रूट थ्री, तो बी सी यहाँ से आ गया फाइव अंडर रूट थ्री। ऐसे ही साइन सी का फॉर्मूला लगाया तो ए सी निकल गया 10 सेंटीमीटर। थर्ड एग्जाम्पल है If tan A plus B is equals to under root three and tan A minus B is equals to one by under root three, find the value of A and B. साथ में ये भी दिया है, कुछ कंडीशंस हैं कि जो ए की और बी की वैल्यू है वो ज़ीरो से नाइन्टी के बीच में, ना ज़ीरो है ना नाइन्टी है। तो हमने कहा A plus B, tan A plus B is equals to under root three है। अब ध्यान से देखिए टेन की वैल्यू अंडर रूट थ्री कब होती है, तो सिक्सटी पे होती है। इसका मतलब A plus B equal to आ गया सिक्सटी, आपकी बन गई equation number one. Similarly tan A minus B की वैल्यू दे रखी है one upon under root three. आप देखिए टेन की value one upon under root three कब होती है, थर्टी पे, तो ए माइनस बी आ गया आपका थर्टी। इस ऊपर वाली को मान लिया इक्वेशन नंबर वन, नीचे वाली को मान लिया इक्वेशन नंबर टू, दोनों को सॉल्व किया, आपका आंसर आ जाएगा ए की वैल्यू फोर्टी फाइव, बी की वैल्यू फिफ्टीन। चलिए एग्जाम्पल्स मुझे लगता है आपको समझ में आ गए, तो आगे बढ़ते हैं। तो आगे हमको दिया है एग्जाम्पल नंबर फोर, जो कि थोड़ा बड़ा एग्जाम्पल है, तो ऐसे बड़े क्वेश्चन ट्रिग्नोमेट्री में बहुत पूछे जाते हैं। उसमें लिखा है इवेल्युएट, इसमें भी इवेल्युएट लिखा है sine thirty tan forty five minus cosec sixty upon sec thirty cos sixty और कॉट फोर्टी फाइव। सिंपल हमने क्या करना है बेटा, साइन थर्टी की जगह sine thirty one by two, tan forty five की जगह tan forty five one, cosec sixty की जगह cosec sixty two by root three, sec thirty की जगह सेक थर्टी की value two by root three, cos sixty की जगह cos sixty one by two, cot forty five की जगह कॉट फोर्टी फाइव वन। हमने सारी वैल्यूज़ को पुट कर देना, फिर हमारा आंसर निकाल लेना है। ऐसे क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, choose the correct option and justify your choice. Two tan thirty upon one minus tan square thirty. तो उन्होंने सॉल्यूशन करके देखा, सॉल्यूशन करके आपका आंसर आया अंडर रूट थ्री। अगर ध्यान से देखिए टेन की वैल्यू अंडर रूट थ्री कब होती है, सिक्सटी पे, तो आंसर उन्होंने चूज़ कर लिया टेन सिक्सटी। क्योंकि इनमें से बाकी किसी को भी देखोगे आप तो बाकी किसी में भी जो वैल्यू वो अंडर रूट थ्री नहीं आती। चलिए मुझे लगता है कि आपने सारे एग्जाम्पल देख लिए, अच्छे से समझ लिए। तो अब आगे बढ़ते हैं आज के क्वेश्चंस पे। तो पहला क्वेश्चन है, if sine A minus B is equals to one upon two and cos A plus B equals to one by two, ये बिल्कुल ऐसा क्वेश्चन है, तो ए और बी की वैल्यू निकालो। आपके सामने सॉल्व कर लिया मैंने। मैंने कहा sine A minus B is equals to one by two और cos A plus B is equals to one by two, तो साइन की वैल्यू वन बाई टू को होती थर्टी, तो A minus B is equals to thirty, और कॉस की वैल्यू वन बाई टू को होती सिक्सटी, तो A plus B equals to sixty. इसको बना लिया इक्वेशन वन, इसको लिखो इक्वेशन नंबर टू। अब आपको WORKSHEET में एग्जाम्पल में क्लियरली नहीं समझाया था, मैं दोनों को ऐड करता हूँ। तो ए प्लस ए कितना हो गया, टू ए, और प्लस बी माइनस बी तो कैंसिल हो गया आपस में, फिर थर्टी और सिक्सटी दोनों को ऐड किया कितना आया, नाइन्टी।
A is equals to ninety, ये टू यहाँ मल्टीप्लाई होता है, यहाँ गया divide, ninety by two answer आ गया फोर्टी फाइव। इसको इक्वेशन नंबर वन में रखा तो A minus B equal to thirty, ये इक्वेशन नंबर वन थी, इसमें रखा तो ए की वैल्यू फोर्टी फाइव, तो यहाँ से बी की वैल्यू आ गई आपके पास फिफ्टीन, यानी आंसर आ गया ए की वैल्यू फोर्टी फाइव, बी की वैल्यू फिफ्टीन। सेकेंड क्वेश्चन है cos forty five upon sec thirty plus cosec thirty. तो कॉस फोर्टी फाइव की वैल्यू होती है वन बाई रूट टू और सेक थर्टी होता है टू बाई रूट थ्री और कॉसेक थर्टी होता है टू बाई वन। तो हमने वैल्यू डाली one by root two upon में टू बाई थ्री और टू बाई वन था तो रूट थ्री और वन कितना हो जाएगा, root three, one multiply by two two और root three multiply by two two root three equal to one by root two और two plus two root three upon root three, तो हो जाएगा root three upon two plus two root three equal to one multiply by root three तो रूट थ्री हो जाएगा, root two multiply by two two root two और root two multiply by two root three तो रूट वाला नंबर रूट वाले नंबर से मल्टीप्लाई हुआ और आपका टू रूट सिक्स। आगे हमने सॉल्व किया root three upon two root two plus two root six, यही था। रैशनलाइजेशन करना पड़ा क्योंकि अपॉन में डिनोमिनेटर में हमको अंडर रूट नहीं चाहिए होता। तो जब हम रैशनलाइजेशन करते हैं तो ये माइनस का साइन चेंज होकर प्लस का हो जाता है। तो ये हो गया two root two minus two root six upon two root two minus two root six. अब यहाँ देखिए रूट थ्री को रूट टू से मल्टीप्लाई कर तो root two root six upon root two वैसे का वैसे ही, रूट थ्री को रूट सिक्स से किया तो रूट एटीन अपॉन में और साथ में टू वैसे का वैसे ही। ये रूट एटीन भी सॉल्व हो सकता है लेकिन अगले स्टेप पे करेंगे। और अपॉन में फॉर्मूला बना A plus B A minus B, formula होता है A square minus B square, तो ए स्क्वायर हो गया टू रूट टू का स्क्वायर और बी स्क्वायर हो गया टू रूट सिक्स का स्क्वायर, तो टू का स्क्वायर होगा four multiply by two eight और टू का स्क्वायर होगा four multiply by six twenty four. अगले स्टेप में हमने सॉल्व किया तो एट माइनस ट्वेंटी फोर कितना आएगा, माइनस सिक्सटीन, माइनस का साइन ऊपर आ गया तो टू रूट सिक्स हो गया माइनस का और माइनस माइनस हो गया प्लस, ये आ गया सिक्स रूट टू। कुछ गड़बड़ हो गई, टू रूट सिक्स। हाँ एक और चीज़ यहाँ पे टू रूट एटीन को एटीन में से मैंने थ्री बाहर निकाल लिया तो ये सिक्स रूट टू हो जाएगा। फिर इन दोनों टर्म्स को सीधा करके लिख लिया तो सीधा क्या लिख लिया, इनके अंदर से थ्री पहले इसके अंदर से टू जो कैंसिल हो रहा है सिक्सटीन से वो कैंसिल कर दिया, तो ये आंसर में लास्ट में यहाँ पे सिक्सटीन नहीं होगा बल्कि एट होगा। ये होगा आपका answer three root two minus root six upon eight.
ये आंसर है सेकंड क्वेश्चन का। चलिए थर्ड क्वेश्चन देखते हैं अब। थर्ड क्वेश्चन हमें दिया था two tan square forty five plus cos square thirty minus sine square sixty. तो भाई टेन स्क्वायर फोर्टी फाइव तो वन होता है, तो टेन स्क्वायर वन का स्क्वायर बाहर टू, कॉस स्क्वायर थर्टी होता है रूट थ्री बाई टू का बाहर टू, साइन सिक्सटी होता है रूट थ्री बाई टू, ये भी बाहर टू स्क्वायर, तो two by one root square से रूट कट गया तो थ्री बाई फोर हो जाएगा, स्क्वायर से रूट कटा थ्री बाई फोर, क्योंकि अपॉन में रूट नहीं था ना, तो वन फोर फोर का एलसीएम फोर, यहाँ आ जाएगा टू फोर ज़ा एट, और यहाँ तो थ्री थ्री रहेगा, तो eight plus three plus three fourteen upon four जो कैंसिल हो गया आ गया सेवन अपॉन टू। लास्ट में बोला था two tan thirty plus tan square thirty, अब two tan thirty plus tan square thirty का क्या होगा, टू टेन थर्टी हो गया two one by root three plus tan square thirty one by root three का square, two one the two upon under root three plus one upon under root three का स्क्वायर क्या होगा वन अपॉन थ्री। सॉल्व किया थ्री अंडर रूट थ्री का एलसीएम, ऊपर आ गया थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस रूट थ्री, तो आपका आंसर आ गया six plus root three upon three root three. ये WRKSHEET में तो इन्होंने अलग अलग ऑप्शन दिए, लेकिन WRKSHEET के किसी भी ऑप्शन से आपका जो फोर्थ पार्ट है वो मैच नहीं करता। फोर्थ पार्ट जो है वो इंडिपेंडेंट है, WRKSHEET के किसी भी पार्ट से वो मैच नहीं कर रहा है। पर फिर भी हमने पूरा क्वेश्चन यहाँ तक का सॉल्व कर लिया। चलिए बच्चों, साइंस की WRKSHEET का वीडियो आपको चैनल पे ही मिल जाएगा, मैथ्स की WRKSHEET का वीडियो एंड हो गया है। हम आपसे कल फिर मिलेंगे कल की वीडियोस के साथ। तब तक के लिए stay healthy and stay safe.